Hello students, today we will do the class 5th worksheet number 19, subject EVS and chapters 10, 11 and 12. तो चलिए शुरू करते हैं हम वर्कशीट को सॉल्व करना। Question number 1. Dear children, there are many forts in our country and these forts were mostly built by some kings और nawabs. These forts have very high and thick walls and very large doors. तो बच्चों, इसमें आपको बताया गया है कि हमारे देश में कई सारे किले हैं और इन किलों को ज़्यादातर राजा या नवाबों ने बनवाया था। इन किलों की दीवारें बहुत ऊंची और मोटी थीं और इनमें लंबे या बड़े दरवाजे लगे हुए थे। अब आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। फर्स्ट पार्ट देखिए, have you ever seen a fort, write its name. क्या आपने कभी कोई किला देखा है, उसका नाम लिखो। तो मैं लिखता हूँ, yes I have seen the Red Fort in Delhi. हाँ, मैंने दिल्ली में लाल किला देखा है। सेकंड पार्ट देखिए, are the walls of fort thick, why are they thick, think and write. क्या किले की दीवारें मोटी हैं, वह मोटी क्यों होती हैं, सोचो और लिखो। तो बच्चों, किले की दीवारें मोटी इसलिए होती हैं ताकि उसको दुश्मन या खतरों से बचा के रखा जा सके। आंसर लिखते हैं, yes the walls of fort are thick, the walls are thick to protect the fort from dangers. Third part देखिए, why are small doors made under big doors of the fort, think and write. किले के बड़े दरवाज़ों के नीचे छोटे दरवाजे क्यों बने होते हैं? बच्चों, आपने भी किले के अंदर जो देखे होंगे बड़े दरवाजे, उसमें कुछ छोटे दरवाजे भी होते हैं। छोटे दरवाजे इसलिए बनाए जाते हैं ताकि उसमें से लोग आ जा सकें। Small doors are made under big doors of the fort for the movement of people. अब क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, look at the map of Golconda Fort and answer the following questions. अब यहाँ पर आपको गोलकोंडा किले का नक्शा दे रखा है, आपको इसको देखना है और प्रश्नों के जवाब देने हैं। First question, how many doors are there in the fort, write their names. तो नक्शे को जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पर 9 दरवाजे हैं। अब लिखते हैं इसका answer, there are 9 doors in the fort. मकई दरवाज़ा, पटनचेरू दरवाज़ा, बंजारा दरवाज़ा, जमाली दरवाज़ा, दरवाज़ा नया किला, मोती दरवाज़ा, फतेह दरवाज़ा, बामनी दरवाज़ा और बोडली दरवाज़ा। क्वेश्चन नंबर 2 का सेकंड पार्ट देखिए, there are many palaces in the fort, write their names. इस किले के अंदर कुछ महल भी हैं, आपको उनके नाम लिखने हैं। तो चलिए उन पैलेसेस या महल के नाम लिखते हैं। बाला हिसार, शाही महल, महल तारामती, मोती महल एंड नया किला।
थर्ड पार्ट देखिए, if you want to go to Moti Mahal from Resham Bagh, write the name of the road you have to take. अगर आप रेशम बाग से मोती महल जाना चाहेंगे तो आपको किस सड़क पर जाना पड़ेगा? तो मोती महल जाने के लिए रेशम बाग से हमें पटनचेरू दरवाज़ा रोड पर जाना पड़ेगा। आंसर लिखते हैं, to go to Moti Mahal from Resham Bagh we have to take Patancheru Darwaza road. Question number 3 देखिए, now you have seen the Golconda Fort, let's travel on the planet Earth and go to the space. Discuss with your family members and answer the following questions. तो बच्चों, अभी आपने गोलकोंडा किला देख लिया, चलिए अब हम पृथ्वी की सैर करते हैं और अंतरिक्ष में चलते हैं। अपने परिवार के सदस्यों से बात करो और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, what is the shape of the earth? पृथ्वी की शेप यानी आकार कैसा है? यह तो हम सभी जानते हैं क्योंकि पृथ्वी का आकार गोलाकार है। तो आंसर लिखेंगे, the shape of the earth is sphere. Sphere का मतलब होता है गोला। Question number 2, why don't we fly on earth like astronauts do in the spacecraft? जिस तरीके से अंतरिक्ष यात्री स्पेसक्राफ्ट में उड़ते हैं, हम पृथ्वी पर वैसे क्यों नहीं उड़ पाते हैं? बच्चों, अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण शक्ति नहीं होती है, इसीलिए अंतरिक्ष यात्री वहाँ पर अंतरिक्ष यान के अंदर उड़ सकते हैं। परंतु हमारी पृथ्वी पर पृथ्वी की एक शक्ति गुरुत्वाकर्षण शक्ति कार्य करती है जो हमें अपनी तरफ खींचती है, इसीलिए हम पृथ्वी पर नहीं उड़ सकते। तो इसका उत्तर लिखेंगे हम, we don't fly on earth like astronauts do in the spacecraft because of the gravity of earth. अब इसका थर्ड पार्ट देखिए, draw a picture of the earth and try to show where you are on it. अब आपको इस खाली जगह में पृथ्वी का एक चित्र बनाना है और आपको उस पर खुद को दर्शाने की कोशिश करनी है। तो चलिए कोशिश करते हैं। लो जी, यह बना दिया मैंने पृथ्वी का चित्र और इसमें मैंने खुद को दर्शाने की कोशिश भी की है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, children, an important fuel petroleum is found in a limited amount on earth. It's a non renewable form of energy which can not be made again. बच्चों, पेट्रोलियम हमारे लिए एक बहुत ज़रूरी ईंधन है। यह हमारी पृथ्वी पर सीमित मात्रा में मिलता है। सीमित मात्रा का मतलब है कि यह एक समय बाद ख़त्म हो जाने वाला है और उसके बाद इसे दोबारा बनने में लाखों करोड़ों वर्ष लग जाएँगे। इसीलिए हम इसको raw, non renewable form of energy कहते हैं। Non renewable form of energy का मतलब होता है ऊर्जा के वे स्रोत जो आसानी से या बहुत कम समय में नहीं बनते हैं।
अब आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। फर्स्ट पार्ट देखिए, you may have seen some smoke coming out of some vehicles, why does this happen. बच्चों, आपने कुछ वाहनों में से धुआं निकलते देखा होगा, ऐसा क्यों होता है? यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ वाहनों के इंजन में खराबी होती है जिससे उनके इंजन में ईंधन के अधजले कण रह जाते हैं। ईंधन के उन अधजले कण ही इंजन से जब बाहर निकलते हैं तो वह धुएँ का रूप धारण कर लेते हैं। तो हम लिखते हैं उत्तर, in some vehicles there are unburnt fuel particles in the engine which comes out as smoke. Second part देखिए, what problems do we face due to the smoke coming out of vehicles. जब वाहनों से धुआं निकलता है तो हमें कौन-कौन सी समस्याएँ होती हैं? जब वाहनों से धुआं निकलता है तो हमें फेफड़ों की, सांस की, आंखों की और गले की समस्याएँ होती हैं। तो उत्तर लिखेंगे हम, we get lungs, eyes and throat problems due to the smoke coming out of vehicles. Third part देखिए, suggest some measures which can reduce the consumption of petrol and diesel in future. इसमें हमें पेट्रोल और डीजल को बचाने के कुछ सुझाव देने हैं। तो पहला सुझाव है we should use these wisely, यानी कि हम इनका इस्तेमाल बुद्धिमानी से करें। दूसरा, we should use solar energy and wind energy, मतलब हमें सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा का इस्तेमाल करना चाहिए। बच्चों, यहाँ ये वर्कशीट कंप्लीट होती है।